गुड मॉर्णिंग और वेलकम बेक दोस्तो आज स्वतनता दिवस की सभी भारत बासियों को बहुत बहुत बधाई सुबकामना है दोस्तो कल 360 का वेबनार हुआ था और उसको लेकर के ऐसा लगा कि अब बिल्कुल आर्थिक अजादी चंद कदम दूर है और तुकि हम एक आर्थिक आजादी के लिए बहुत लंबे समय से संगर्स कर रहा है जिस परकार से भारतियों ने अपनी आजादी के लिए 200 साल इंतिजार किया और उस इंतिजार के बाद जो स्वाद मिला बहुत जादा बहतर बहुत ज़्यदा खोफसूरत ऐसा ही बिल्कुल आप सब लोगों के आर्थिक अजादी चंद कदम के दूर है बिल्कुल बैसा ही ऐसास होने जा रहा है क्योंकि जब हम लोग एक अजादी की बात करते हैं तो बहुत जादा सुनहरा हमारा पल हमें सबको याद आने लगता है और खुसियां हम लोगों को सबको मिलने लगती है दोस्तो कल 360 का वेबनार था और उस पर क्रेश माडी रैड ये लोग कर इसको कंड़र्ट करते हैं और इसमें एसर आए साड़ी 11 बज़े ये स्टार्ट हुआ और इसको लेकर के जो एसर ने स्पेशल अपडेट दिया उसको लेकर के आज हम इस वीडियो पर हैं दोस्तो वीडियो के अंतक आप बने रहे हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मोटिवेशनल और एजुकेशनल वीडियो होने जा रहा है दोस्तो मैं हूँ यार कमल और यादी आप हमारे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शियर करें और बैल आइकन के बटन को हिट करना ना भूले तो दोस्तो कल 360 का बैबनार और उस पर एस सर का आना एकसाइटमेंट का पल तो मैसूस कराता ही है साथ ही उन्होंने उन सब चीजों पर भी बात की थी कि उनके सामने कुछ बैड एपल्स आ गयते कुछ ऐसे लोग आ गयते कुछ हमारा सेलेक्शन गलत हुआ कि हमने ऐसे लोगों को सेलेक्ट कर लिया जिन्होंने हमें बहाँ पर नुकसान पहुंचाया उन्होंने ये भी सुईकार किया कि जो चीजे बहुत पहले आज आने चाहिए ती परन्तु बों कहीं ना कहीं लेट हुई और उन्हेंने ये भी का कि यहाँ आउन पैसिव है और यहां जितना भी founder है जितना भी हमारा mission, mission, mission और vision की हम लोगों ने बात कर ली कि वो सब यहीं पर है और यहीं से आप सब लोग को बहुत कुछ मिलने वाला है आप सब लोग बिजवास रखे current scenario जैसा भी चल रहा है उसको लेकर के उन्होंने जरूर अपने आपको निरासा व्यक्त की और इस निरासा से निकलने का सब लोग के पास एक साधन होता है हम सब लोग कभी न कभी जीवन में निरास जरूर हुए है और उस निरासा के बादल जब छटते हैं तो बहुत ज़्यादा खुसी मिलती है ऐसा ही उन्होंने का कि एक दिन आप सब लोग स्वेम ही साह तारिफ करेंगे हमारी और हमारे ओन पैसिव की बोले कि हमने ओन पैसिव को बहुत आगे ले जाने का सोच हुआ है जैसा कि हमारा मिशन है और उसके अनुशार हम लोग अब काम कर रहे हैं अब एक बिल्कुल निव स्टार्ट अप है और हम एक निव फेस की तरफ बढ़ रहे हैं निव फेस आप सब लोगों के लिए एक आर्थिक अजादी का कॉलम बनने जा रहा है क्योंकि यहां पे हम सब लोगों ने ओन पैसिव को ले करके जितना तयार किया है उसको कुछ लोगों ने खराब करने की कोशिस की और वो उसमें सफल भी रहे यही वज़ा है कि आज कुछ लेट हम लोग हुए है तो कुछ आम सब लोग मिलकर के ऐस से की यही बात करते हैं कि जितना भी समय लगा है उसके लिए कोई बात नहीं समय गुजर चुका है अब आगे के जितना अच्छा आप भैतर कर सकते ते वो कीजिए जितना अच्छा आप सलेक्षन कर सकते हैं लोगों को अच्छा सलेक्षन कीजिए और उन पैसिप को उसी मुमेंट पर ले करके आईए जैसा आपने स्टार्ट अप किया था और जैसा आपने सोचा था जैसा आप इंटरनेट जगत को हिलाना चाहते थे corruption मिटाना चाहते थे internet जगत के अंदर जो चल रहा है वो सब कुछ देना चाहते है humanity को uplift करना चाहते थे और founders आतियों को भी आप बहुत ज़्यादा मजबूत करना चाहते थे क्योंकि आप हर घर को एक रोटी देने की बात करते थे वही चीजे आज से फिर हम लोगों को चाहिए और आप साइद उस mission की और बढ़ चुके हैं कहते ना कि भूली रहा बिसारी आगे के सुद लेजिए और कल का भूला साम को घर आ जाए सुबह का भूला साम को घर आ जाये तो उसे भूला नहीं कहते Constant, क्योंकि आपने इस बात को स्वेम शुकर किया है कि कहीं गल्तिया हुई और ऐसा बहुत कम लोग होते हैं जो अपने गल्तियों को मानते हैं अधिकतर लोग दूसरे पर दोशर रोपकर करके अपने आपको ख्वाँमि क्लीन चिट दे देते हैं और जो कि आप ने नहीं कि आप मेसूस कर रहे हैं इस वाठ के लिए कि फांडर भी परैशान हैं लोग भी प्रैशान है और आपका जो मिशन पोजन है था वह भी आपने कए ना कईनग मगा गया और आपने कोगा कोला की बात करी आपने कई चीज़ों की ऐसी बात करी कि उन्होंने का कि कुछ गलत चीज़े परोस रहें जो लोगों के लिए नुकसान दायक है मगर हम ऑनपैसिव के माद्दियम से कुछ बहतर चीज़े देने के लिए हैं और उसकी सेल जब अज़सता है तो क्या हमारी सेल ले करके बहुत ज़्यादा आसाबान थे इनकम को ले करके बहुत आसाबान थे उन्होंने का कि सब लोगों के लिए वो सब कुछ मिलेगा जिसका आप लोग इंतजार कर रहे हो बातों इबातों बहुत सी चीज़े ऐसी उन्होंने कि क्योंकि अक्सर उनकर देखा जाता है बात करते हैं तो उसमें प्लूज छुपा हुआ होता है, क्लूज को तलासने के लिए हम लोग उसको देखते हैं, वीडियो को बारवर रन करके देखते हैं और समझने की पूरी कोशिस करते हैं, कि आखिर इन क्लूज में क्या बोल के जाते हैं, तो उनोंने बिल्कुल उनकी बात उसे यही लगा कि अब आर्थिक आजादी से हम सब लोग चंद कदम दूर हैं जैसे ही migration shifting complete होता है तो आपके सामने बहुत ऐसी चीज़े दिखाई देंगे जो आपने उसकी कलपना नहीं की और आपकी कलपना से परे होगा और आप soft हो जाएंगे फिर आप on passive की भी तारीफ करेंगे फिर आप s की भी तारीफ करेंगे और आप स्रेम में भी कहेंगे अच्छा हुआ कि हमने इस्ता इंतिजार कर लिया और जो मिला वो बहुत बहतर मिला और बहुत बहतर मिलने की पूरी पूरी यहां पर संभावनाय है हमारा प्रोड़क्ट हमारी नियत सब कुछ साफ है और अच्छी है और हम इसी बल पर आगे बढ़ रहे हैं और उसका साथ आप सब फाउंडर साती दे रहें चर्चा तो बहुत लंबी होती हर बात को हुब हुब बताना भी हां पर ओचित नहीं होता है इसलिए कुछ ना कुछ अपने पास से भी आप लोगों को मोटिवेशन देने के लिए हम सब लोग प्रियास करते हैं जितना भी योटूबर है क्योंकि काफी लोगों को चिंता है अपने फ्यूचर को लेकर के बर्तमान सभी का खराब है फ्यूचर बहुत बैतर होने वाला है ऐसी कामना को लेकर के सभी लोग एक्साइटेड हैं और सब लोग मानते भी हैं कि आज नहीं तो कल आउन प्रैसिप के फाउंडर सातियों का बहुत स आप सब एक ही बात किया सकते हैं कि हम सब लोगों के लिए आर्थिक आजादी बस चंद कदम दूर है जिस परकार से भारत ने अपनी आजादी के लिए संगर्स किया बैसी हम सब लोग फाउंडर साती अपनी आर्थिक आजादी के लिए संगर्स कर रहे हैं ये बात ऐसको बाबाखो भी पता है इसलिए उन्होंने कहा था कि आने वाला पल ऐसा होगा कि आप स्वेम तारीफ करेंगे कि आपको क्या मिला और हम क्या देना चाहते थे तो दोस्तों वीडियो के अंतकाब बने रहें आपका बहुत-बहुत सुक्रियत वीडियो कैसा लगा यादी कमेंट बॉक्स में कमेंट चरूर लिखें दोस्तों धन्यबाद